आखिर ऐसा क्या हो गया कि सभी राज्यों के लोग कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री हो तो Shivraj singh chouhan जैसा, मुख्यमंत्री अगर हो तो योगी आदित्यनाथ जैसा, और सभी लोग कामना कर रहे हैं कि हमारे राज्य के भी मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan जैसा हो, हमारे राज्य के भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जैसा हो। तो दरअसल हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं कि आखिर ऐसी चर्चा क्यों चल पड़ रही है और लोग आखिर ऐसा मांग क्यों कर रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. दरअसल आपको बताते चले कि हमने कल ही आपको अपनी रिपोर्ट में बताई थी कि BJP के ही एक नेता praveshshukla ने एक adiwasi व्यक्ति के शरीर पर, मुंह पर पेशाब कर दिया था और इंसानियत को शर्मसार किया था, जिसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हुआ था और मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan ने स्वतः संज्ञान लेकर के कार्रवाई की और उस BJP नेता पर ही BJP के ही सीएम ने nsa लगा दिया। और nsa किस पर लगाया जाता है, ये बात बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन को Shivraj singh chouhan से सीखना चाहिए। और लोगों का तो यहाँ तक कहना है कि इन तीनों नेताओं को Shivraj singh chouhan से जाकर के गुरु मंत्र लेना चाहिए कि आखिर शासन कैसे चलाया जाता है, कौन सा कानूनी कार्रवाई किस पे किया जाता है, nsa किस पर लगाया जाता है। आपको बताते चले कि जहां praveshshukla पर अपने ही नेता पर Shivraj singh chouhan ने nsa लगा दिया, वहीं उसका घर भी बुलडोजर से तोड़ दिया गया। लेकिन अब जो खबरें जो निकल के सामने आ रही है, और ये हम कल की बात आपको बता रहे हैं कि दरअसल Shivraj singh chouhan ने उस adiwasi व्यक्ति को अपने शासन तंत्र को भेजकर सुस्वागत से अपने पास बुलाया और विनम्रतापूर्वक उसको अपने चेयर पे बैठा करके उस adiwasi व्यक्ति के पैर धोए और पैर धो करके अपने हाथ से एक मुख्यमंत्री कैसे किसी adiwasi व्यक्ति के पैर धो रहा है, वो देखकर लोग भाव विह्वल हो गए और लोग Shivraj singh chouhan की काफ़ी तारीफ कर रहे हैं। वहीं उस adiwasi के साथ मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan लंच भी करते हैं और उनके साथ बातचीत करते हैं, उनको सम्मानित करते हैं और उनको साफ साफ कह देते हैं कि अभी से आपका मैं बड़ा भाई हूं और आपको जो भी चीज़ की ज़रूरत होगी उसके लिए मैं हर क्षण आपके लिए खड़ा हूं। और सरकार के आदमी भी अगर गलती करेंगे राज्य की जनता के साथ तो Shivraj singh chouhan उसके लिए खड़ा रहेगा। और अपना आदमी भी हो, कोई कितना भी अपना हो, कोई कितना भी प्यारा हो, उस पर भी कार्रवाई होगी। और इस कार्रवाई को देखकर और Shivraj singh chouhan की विनम्रता को देखकर आज देश भर के राज्यों के लोग, दूसरे दूसरे राज्यों के लोग कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री अगर हो तो Shivraj singh chouhan जैसा, मुख्यमंत्री अगर हो तो योगी आदित्यनाथ जैसा। और योगी आदित्यनाथ की चर्चा क्यों हो रही है, उस बात को भी जरा समझने की कोशिश कीजिए कि आदित्यनाथ की चर्चा इसलिए हो रही है कि अतीक अहमद के अवैध कब्जे से मुक्त कराए गए जमीन पर उन्होंने बड़े बड़े फ्लैट बनवाए हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनवाई है जिसमें कई सौ फ्लैट हैं और उन लोगों को उस फ्लैट की चाबी दी गई जिनके पास अपना घर तक नहीं था। यानी कि योगी आदित्यनाथ जो उग्रवादियों पर, जो गुंडों पर कार्रवाई कर रहे हैं, बुलडोजर चला रहे हैं, उनके अवैध तरीके से कमाई गई संपत्तियों को, ज़मीनों को जो जब्त किया जा रहा है, अब उसका फायदा आम लोगों को कैसे मिल रहा है, इस बात से समझने की ज़रूरत है कि आखिर योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में कैसे सरकार चला रहे हैं। और लोग तो यहाँ तक मांग कर रहे हैं कि mp मॉडल और यूपी मॉडल राज्य के मतलब हर एक राज्य में लागू होना चाहिए और इन दोनों मुख्यमंत्रियों से दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्रियों को सीखने की ज़रूरत है कि कैसे गुंडों पर काबू किया जाता है और अवैध तरीके से कमाई गई संपत्तियों का कैसे सदुपयोग किया जाता है। वहीं आपको बताते चले कि अभी बिहार में एक तरीके से 2 दिन 4 दिन की बारिश में जो बाढ़ आ गई है, अस्पताल में पानी घुस गया है, लेकिन बिहार के स्वास्थ्य मंत्री अभी गायब हैं और बिहार के स्वास्थ्य मंत्री विदेश भ्रमण पर गए हुए हैं और अक्सर Tejashwi Yadav ऐसे मौके पर लापता हो जाते हैं। और लोगों का तो यहाँ तक कहना है कि ये लोग को सिर्फ और सिर्फ कुर्सी से मतलब है, जनता से इन लोगों को कोई भी तरीके का सरोकार नहीं है, कोई मतलब नहीं है। वहीं madhya pradesh के मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan द्वारा ये किया गया जो किया गया है उस adiwasi के साथ, उस पर यहाँ तक लोगों का कुछ जो विरोधी लोग हैं उनका कहना है कि दरअसल ये वोट बैंक के लिए किया जा रहा है। तो लोगों का ये भी कहना है जो सपोर्टर हैं कि अगर वोट बैंक के लिए ही किया जा रहा है तो भी बहुत अच्छी बात है कि नेता लोग कम से कम अपने वोट बैंक की भी इज्जत तो कर रहे हैं कि adiwasi को, गरीबों को उनका हक दिलवाया जा रहा है और अपने लोगों पर भी कार्रवाई की जा रही है, nsa लगाया जा रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है और हर नेता को वोट बैंक के लिए ये करना चाहिए। वहीं Tejashwi Yadav जिस RJD जो माई समीकरण का दावा करती है, आखिर वो बिहार में अभी जो भी घटनाएं हो रही है, चाहे वो पुल गिरा हो या फिर 2 दिन के बाढ़ के कारण जो अस्पतालों में पानी घुस गया हो, एम्बुलेंस की कमी हो, इस पर जहां बिहार सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती, स्वास्थ्य मंत्री मुंह पर ताला लगा लेते हैं और सिर्फ और सिर्फ किसी भी बात के लिए BJP को जिम्मेदार ठहरा देते हैं। आप सभी को याद होगा कि जब भागलपुर वाला पुल गिरा था तो तेज प्रताप यादव का एक बयान आया था कि आखिर ये सारा काम जो है BJP करा रही है, यानी कि बिहार में जो भागलपुर का पुल जो गिरा था वो BJP ने गिरवा दिया था। इस बात को तेज प्रताप यादव ने साफ साफ कह दिया था। वहीं आपको बताते चले कि madhya pradesh के मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan का वो वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हुआ है और लोग उनकी जय जयकार कर रहे हैं। आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है? आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? क्या आपको लगता है कि ये वोट बैंक की राजनीति हो रही है? क्या आपको ये बात लगता है कि अगर ये वोट बैंक की भी राजनीति हो रही है तो अच्छी बात है, होनी चाहिए और गरीब गुरबों को उनका अधिकार मिलना चाहिए? क्या आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार जो आतंकियों और गुंडों द्वारा अवैध कब्जे से मुक्त कराई गई जमीन पर जो घर बनाए जा रहे हैं और गरीबों को जो दिए जा रहे हैं, क्या यूपी मॉडल आज के समय में सही है? क्या बुलडोजर चलाना सही है? आप जो भी इस मुद्दे पर सोचते हैं कृपया अपनी अनमोल राय comment बॉक्स में ज़रूर दें। इस मुद्दे पर जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय बिहार।